देखिए, आज जिस प्रकार से कांग्रेस पार्टी के पंजाब यूनिट में कलह हो रहा है, ये सब हम देख रहे हैं। और कलह के पीछे जो मुख्य वजह है वो यह है कि उनके एक जो एडवाइजर हैं, सिद्धू जी के एडवाइजर, उनमें से एक कहते हैं कि कश्मीर हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं है, वो इंडिपेंडेंट कंट्री है और भारत जो है वो इलीगल ऑक्यूपेंट है। और दूसरा एडवाइजर कह रहे हैं कि पाकिस्तान की आलोचना नहीं करनी चाहिए, क्रिटिसिज्म नहीं करना चाहिए। अभी चंद मिनटों पहले हमने देखा कि माली साहब ने जो एडवाइजर हैं, जिन्होंने कश्मीर को लेकर आपत्तिजनक टिप्पणी की थी, उन्होंने रेजिग्नेशन दिया है। यह बात तो स्पष्ट है कि बहुत द्वंद्व के पश्चात, बहुत प्रेशर के पश्चात आदरणीय जगत प्रकाश नड्डा जी ने भी इस विषय को उठाया था, उन्होंने भी ट्वीट किया था। जब बहुत प्रेशर पड़ा तब जाके कांग्रेस पार्टी के एडवाइजर आज रिजाइन कर रहे हैं। किंतु एक बात याद रखना चाहिए, आखिरकार अभी तक नवजोत सिंह सिद्धू जी ने इस विषय पर कोई टिप्पणी नहीं की है। और जहां तक इस पूरे मामले को देखा जाए, एडवाइजर नवजोत सिंह सिद्धू के कोई भी हो सकते हैं, किंतु नवजोत सिंह सिद्धू खुद दूध के धुले नहीं हैं। जहां तक भारत के विरोधी विचार का सवाल है, खुद नवजोत सिंह सिद्धू जी इस प्रकार के विचार से ओतप्रोत है। ये वही सिद्धू जी हैं जिन्होंने कमर बाजवा को गले से लगाया था और जिन्होंने कहा था जीवे जीवे मेरा यार इमरान खान, जीवे जीवे पाकिस्तान। और आज एक भी आवाज सिद्धू जी के मुंह से आलोचना की अपने एडवाइजर के लिए निकली नहीं है। सिद्धू जी ने खुद कहा था, मेरा कैप्टन कैप्टन अमरिंदर सिंह नहीं, कैप्टन मेरा राहुल गांधी है। भारतीय जनता पार्टी आज स्पष्ट कर रही है कि जहां तक कांग्रेस पार्टी के जो एंटी इंडिया थॉट है, भारत के विरुद्ध की जो सोच है, वह सोच इनका मूल सोच है। और यही कारण रहता है कि surgical strike, air strike, Kashmir विषय को लेकर जिस प्रकार के विचार कांग्रेस पार्टी, उनके एडवाइजर्स और उनके अध्यक्षों का देखने को मिलता है, ये अपने आप में चिंताजनक है, निंदनीय है। आज हम यह भी डिमांड करते हैं, केवल एडवाइजर के रेजिग्नेशन देने से काम नहीं चलेगा, सिद्धू भी इस पे माफी मांगे और राहुल गांधी जी इस पे जवाब दे कि आखिरकार कांग्रेस पार्टी के एडवाइजर ऐसे कैसे हैं जो कश्मीर को भारत का हिस्सा नहीं मानते।